30 अगस्त की सबसे बड़ी खबर, Satish Chandra Mishra जी जो बसपा के महासचिव हैं, महोबा में जो मीटिंग किया और जो मीडिया से रूबरू हुए, उससे बहुत बड़ी बातें निकल कर आई है। मैं R.D. Bharti और आप देख रहे हैं Bihari Sultan. मैं आपको बता दूं, आप मेरे पीछे जो ये सीन देख रहे होंगे, यह बाढ़ का दृश्य है। उत्तर प्रदेश बाढ़ में भी त्रस्त है, पहले कोरोना से त्रस्त था और एक नई खबर आ गई है, पेट एग्जाम में जो है पेपर लीक हुआ है। मैं इसके बारे में भी बताऊंगा, लेकिन मैं आपसे बता दूं कि बसपा के महासचिव सतीश Satish Chandra Mishra जी ने जो बयान दिया है मीडिया के आगे, काफ़ी सोचने वाली बात है, काफ़ी अहम है। लेकिन उत्तर प्रदेश में कई प्रकार के न्यूज़ निकल कर जो आए हैं, पेट एग्ज़ाम में जो पेपर लीक हुआ है, ये PET exam Uttar Pradesh staff selection commission लेती है और ग्रुप सी का ये एग्ज़ाम होता है, यानी थर्ड क्लास ऑफिसर जो होते हैं उत्तर प्रदेश के सरकारी सेवाओं में। मैं बिल्कुल देसी भाषा में आपको बता रहा हूँ, शुगर कैन सुपरवाइज़र, जो मेडिकल लेडीज़ मेडिकल ऑफिसर होती है, जैसे एक्सरे टेक्नीशियन वगैरह, बिल्कुल थर्ड क्लास के जो अफसर होते हैं, उनमें जो है पेट एग्ज़ाम लेती है, उसको सेलेक्ट करती है और उसके पेपर लीक हो गए हैं। ये एक नया घोटाला निकल कर आया है। ऐसे उनहत्तर हज़ार शिक्षकों का तो चल ही रहा है धरना प्रदर्शन। अब मैं बता दूं, महोबा में जो Satish Chandra Mishra जी ने कहा है, बहुत बड़ी बात कह दी मीडिया के सामने, लेकिन उससे पहले मैं पूरे बहुजन समाज को धन्यवाद करना चाहता हूं। आपका सहयोग हमें मिल रहा है, हम घूम रहे हैं, बिल्कुल ज़मीन पर घूम रहे हैं लोगों के बीच, और जितने भी भाई हैं हमें हर प्रकार से सहयोग दे रहे हैं, इसलिए मैं इनका धन्यवाद कर रहा हूं। और मैं आपसे जो है बिल्कुल सहयोग की अपेक्षा भी करता हूं कि ऐसे ही आपका सहयोग बना हुआ रहे। और मैं बता दूं, महोबा में जब मीडिया से रूबरू हो रहे थे Satish Chandra Mishra जी, उन्होंने कहा कि विकास दुबे का जो इनकाउंटर कांड हुआ, उसमें जो डोजियर, जो स्टेटमेंट पेश किया गया था विधानसभा में, उसके ऊपर अगर बसपा की सरकार आएगी तो जांच बिठाई जाएगी। जो भी उत्तर प्रदेश में साढ़े चार साल में वर्तमान सरकार ने जो गड़बड़ी की है, इसके ऊपर जांच बिठाएगी बसपा। बसपा का जब शासन आएगा, उनसे बहुत तरह के सवाल किए गए, क्या केवल ब्राह्मण समाज से आपको सत्ता मिल सकती है? उन्होंने कहा नहीं, सर्व समाज का समर्थन मिल रहा है। इस बार केवल दलित समाज ही नहीं, ब्राह्मण समाज, सर्व समाज निकल निकल कर बसपा के साथ आ रही है और बसपा पूर्ण बहुमत से सत्ता में आने वाली है। और इस तरह से उन्होंने बिल्कुल संतोषप्रद जवाब दिया, फुल कॉन्फिडेंस में थे।
रही बात ये, यह देखने को भी मिल रहा है जिस तरह से आम जनता त्रस्त हुई है कोरोना से, बाढ़ से, सरकारी कुव्यवस्था से, सरकार ने ध्यान नहीं दिया, वह पाँच किलो का जो चावल है राशन का सब फीका पड़ जाएगा इन तमाम परेशानियों के सामने। और ऐसा लग रहा है कि सरकार जो है अब पलटने वाली है। मैं आपको बता दूं, कल से एक वीडियो वायरल हो रहा है, हरियाणा के एक एसडीएम आयुष सिन्हा जी ने जो स्टेटमेंट दिया, वह स्टेटमेंट बहुत खतरनाक लग रहा था। जैसे वो कह दिए किसान अगर आगे बढ़े तो उसका सिर फोड़ दो, डंडा मार के। अब इस तरह का वीडियो वायरल हो रहा है। उनके जो हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला जी ने भी कार्रवाई की बात की। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूं कि कानूनी जो पहलू है एक सौ उनतीस और एक सौ तीस सीआरपीसी यानी सेक्शन एक सौ उनतीस और तीस सीआरपीसी के तहत एसडीएम को बल प्रयोग करने का पावर है, लेकिन सिर फोड़ दो और इस तरह के जो है अभद्र भाषा का प्रयोग किसी के खिलाफ नहीं किया जा सकता है। संविधान हमें इस बात की इजाज़त नहीं देती है। जब Satish Chandra Mishra जी से भी पूछा गया कि क्या संविधान का राज है, उन्होंने कहा नहीं, बिल्कुल संविधान का राज नहीं है। और जब बसपा का शासन आएगा उत्तर प्रदेश में तो संविधान का राज होगा, सबको हक हिस्सा मिलेगा। जो समाज अछूता है, विकास से काफ़ी कोसों दूर है, उस सबको मुख्य धारा में शामिल करके और सबको हक अधिकार दिलाई जाएगी। और इस तरह से उन्होंने हर सवालों को बड़ी बेबाकी से जवाब दिया। बसपा की कार्यकर्ता मीटिंग, Satish Chandra Mishra जी का प्रबुद्ध गोष्ठी और जो भी रैलियां हैं, इसको ना बाढ़ रोक पा रही है ना बारिश रोक पा रही है। शासन भी साजिश करने की कोशिश करती है परंतु रोक नहीं पा रही है, क्योंकि आम जनता अब बसपा के साथ जुड़ रही है। केवल पता लगना चाहिए कि आज प्रबुद्ध गोष्ठी कौन से शहर में है। अब जैसे महोबा में अचानक लोग इकट्ठा हो गए और लाखों की संख्या में, उससे पहले झांसी का प्रबुद्ध गोष्ठी था। जनता खुद पता करती रहती है, पूछती रहती है कि अगला गोष्ठी, अगला कार्यक्रम बसपा का कहाँ है। और हम भी कोशिश कर रहे हैं कि उन तमाम गोष्ठी की और जो उनसे बातें निकल कर आती है आपको जो है पूरी अक्षरशः प्रस्तुत कर सकें। और अगली गोष्ठी में क्या कहा जाएगा, बसपा का क्या प्लान होगा, यह सब लेकर हम प्रस्तुत होंगे। आप बने रहिए Bihari Sultan चैनल पर। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।